नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने bihar में रातों रात एनडीए से गठबंधन तोड़ Tejashwi Yadav के साथ सरकार बना ली, जिसके बाद bihar के उप मुख्यमंत्री Tejashwi Yadav बन गए हैं। अब आपको बता दें कि Tejashwi Yadav की जो फैन फॉलोइंग है वो लगातार दिन प्रतिदिन बढ़ती ही जा रही है। सिर्फ bihar राज्य में ही नहीं बल्कि bihar के बाहर देश से लेकर विदेश तक लोग Tejashwi Yadav को चाहने लगे हैं, उनको फॉलो करते हैं, उनका समर्थन करते हैं और उन्हें उनकी आइडियोलॉजी को भी फॉलो किया जाता है। Tejashwi Yadav आम जनता के बीच खासा लोकप्रिय हैं। खासकर युवाओं की बात की जाए तो युवा जो है वो Tejashwi Yadav को अपना आइकन मानते हैं। इसकी तस्वीरें आए दिन हम आपको दिखाते हैं कि आ, किस तरीके से जो Tejashwi Yadav को लेकर दीवानगी है लोगों के बीच, जो पागलपन है वो लोग दिखाते हैं। Tejashwi Yadav के प्रति अपना प्यार और स्नेह लोग आकर दिखाते हैं और इसी कड़ी में अब एक बड़ा और जबड़ा फैन Tejashwi Yadav का मिलने पहुंचा उनसे Patna. खास बात उस जबड़े फैन में ये रही कि वो Nepal के रहने वाले आनंद शर्मा हैं और Nepal से Patna उन्होंने पैदल यात्रा की और पैदल ही चलकर अपने आइडल Tejashwi Yadav से उन्होंने मुलाकात की। अपने आइडल Tejashwi Yadav से मिलते ही वो भावुक हो गए, उनके खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं उनके मुलाकात की। जब उन्होंने Tejashwi Yadav से मुलाकात की तो नेपाली टोपी भेंट के तौर पर Tejashwi Yadav को पहनाई, जिसे खुशी-खुशी उप मुख्यमंत्री ने स्वीकारा। इसके साथ ही एक भेंट भी दिया। ये भेंट Nepal के मंदिर का है, जिस मंदिर के एक इमेज को आनंद शर्मा के द्वारा Tejashwi Yadav को गिफ्ट किया गया। ये जो दीवानगी है, ये जो पागलपन है लोगों के बीच Tejashwi Yadav को लेकर, वो ये दर्शाता है कि इतने कम उम्र में ही Tejashwi Yadav ने राजनीति की ऊंचाइयों को छुआ है और जिस तरीके से उन्होंने राजद को संभाला है वो भी काबिले तारीफ है। और अब युवा Tejashwi Yadav को फॉलो करने लगे हैं। Bihar में जैसे ही राजद की सरकार बनी, Tejashwi Yadav उप मुख्यमंत्री बने, पूरे bihar में खुशी की लहर देखने को मिली। हर तरफ जो है वो लोग उत्साहित होते हुए नजर आए। आए दिन Tejashwi Yadav से मिलने rabri awas के बाहर दिन रात भीड़ लगी रहती है। कोई मछली लेकर पहुंचता है, कोई गुलदस्ता लेकर पहुंचता है, तो कोई Tejashwi Yadav को किताब और कलम भेंट करता है। हर शाम के वक्त Tejashwi Yadav फरियादियों से मिलने, अपने चाहने वाले और समर्थकों से मिलने भी rabri awas के बाहर निकलते हैं। हर किसी की फरियाद, हर किसी की शिकायत सुनते हैं, हर किसी की तकलीफ से वाकिफ होते हैं और यही खासियत है उनके अंदर।
जिस खासियत ने उन्हें इतना लोकप्रिय बनाया है, देश से लेकर विदेश तक Tejashwi Yadav की पहचान बनने लगी है। लोग उन्हें फॉलो करते हैं, सर्च करते हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी उप मुख्यमंत्री खासा एक्टिव रहते हैं, लोगों से संवाद करते हैं। आ, कोई भी मुद्दा हो उनकी तरफ से बड़े एक्टिव तरीके से उठाया जाता है, चाहे वो पीएमसीएच में आधी रात पहुंचना ही क्यों ना हो, कभी भी वो निकल पड़ते हैं स्थितियों का जायजा लेने, स्थितियों का निरीक्षण करने, लोगों की तकलीफों को जानने। और ये एक बड़ी खासियत है bihar के उप मुख्यमंत्री में जो इस बार उभर के आई है। और bihar की जनता ने इससे पहले ऐसा उप मुख्यमंत्री शायद ही देखा होगा जो दिन रात जनता की सेवा के लिए जनता के बीच रहता है, जनता की तकलीफों से ही उसके दिन की शुरुआत होती है सुनते सुनते, और दिन का अंत भी फरियादियों की तकलीफ को सुनते हुए ही होता है। लेकिन इसी कड़ी में Nepal से जो ये जबड़ा फैन है आनंद शर्मा, वो Patna पहुंचे। Tejashwi Yadav से उन्होंने मुलाकात की। Tejashwi Yadav ने आनंद शर्मा को समय दिया। पैदल यात्रा करना बड़ी मुश्किल की बात है और बड़ी बात है कि अगर आप किसी को इतना फॉलो करते हैं, खासकर वो अगर राजनीतिज्ञ है और आप उसके लिए विदेश से Patna आते हैं, यानी कि Nepal से Patna उन्होंने पैदल यात्रा की, आकर अपने आइडल को नेपाली टोपी पहनाई, उन्हें भेंट किया, खुशी-खुशी उनसे मिलकर वो भावुक हो गए। तो ये एक जो फैन मोमेंट है वो Tejashwi Yadav का बीते रात देखने को मिला। फिलहाल के लिए इस अपडेट में इतना ही है। कई अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहे News4Nation में। नमस्कार।